नमस्कार, ज़िंदगी चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस कोर्स को करके एक अच्छी जॉब जल्दी प्राप्त कर सकते हैं। देखिए बच्चों, अगर आपने अभी 12th पास किया है या आप बीए पास कर चुके हैं और घर बैठे हैं, ये सोच रहे हैं कि मुझे क्या करना चाहिए कि एक जॉब मिल जाए, तो उसी के लिए मैं आपको कुछ सजेशन दे रही हूँ। बच्चों, अगर आपने अभी 12th पास किया है तो आप एक जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए भी ये सजेशन काम आएंगे। देखिए, मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ कंप्यूटर कोर्सेज के बारे में। कंप्यूटर कोर्सेज आज की डिमांड है। आज हमारा भारत डिजिटल भारत की तरफ बढ़ रहा है। हर तरफ कंप्यूटराइज चीज़ें हो गई हैं, तो कंप्यूटर की जानकारी होना भी बहुत ज़रूरी है और कंप्यूटर कोर्सेज उन्हीं जानकारियों को सिखाने का एक तरीका है। कंप्यूटर के लिए कुछ कोर्सेज निर्धारित किए गए हैं जो आप आफ्टर ट्वेल्व भी कर सकते हैं और आफ्टर बीए भी कर सकते हैं। अगर आपने अभी 12th पास किया है और आप सोच रहे हैं कि क्या किया जाए कि एक जॉब जल्दी से मिल जाए, तो आप ये जो मैं सजेशन दे रही हूँ इसमें से किसी एक पर अपना डिप्लोमा लीजिए और जॉब की तैयारी कीजिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कंप्यूटर कोर्सेज कौन-कौन से हैं। कंप्यूटर कोर्सेज हैं बच्चों, computer programming course, computer accounting course, digital marketing course, hardware course, computer software course और कंप्यूटर नेटवर्किंग कोर्स। ये कोर्सेज एक से दो साल के लिए हैं, यानी इनका टाइम वन से टू ईयर के बीच में है। आप एक से दो साल के बीच में इन कोर्सेज को कीजिए, इनका डिप्लोमा लीजिए और फिर अपना कैरियर बनाइए। इन कोर्सेज में आपको एग्ज़ाम देने होंगे, आपको एडमिशन के लिए भी एग्ज़ाम देना पड़ सकता है। हर स्टेट में इसके लिए अलग अलग चीज़ें निर्धारित की गई हैं। किसी किसी स्टेट में सीधा एडमिशन हो जाता है और किसी किसी स्टेट में इसके लिए टेस्ट भी देना पड़ता है। तो आप जिस भी स्टेट में रह रहे हैं वहाँ के अपने कंप्यूटर कोर्सेज के लिए सरकारी आईटीआई से भी संपर्क कर सकते हैं या किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से भी आप ये कोर्सेज कर सकते हैं। इन कोर्सेज को करने के बाद आप कंप्यूटर की फील्ड में अपना एक अच्छा कैरियर बना सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।